नबस्कार आप देख रहे हैं टीवी नाइन भारत वर्ष मैं हूँ आपके साथ अंजली मेरे साथ मेरे सयोगी करूना शंकर शर्मा भी है और आपको हम दिखाएंगे इस वक्त हमारा खार शो एजेंडा फुल एंड फाइनल हम इस बुलचिन में आपको देश और दुनिया की हर वो खबर दिखाते हैं जो दिन भर का एजेंडा सेट करती है बिल्कुल आज की नेशनल और इंटरनेशनल एजेंडा सेट करने वाली खबरे क्या हैं याद देखिए नेटो का रूस प्रवेश बच्चा तसकरों से साथार मदर्से के साथ स्कूल भी जाओ गर्मी से सर्वनाश की पिक्चर MP में स्कूलों का डिर्टी बिस्निस और सबसे पहले जो बड़ी ख़वर है वो ये कि यूखरेन और नाच्रो देश फ्रांस का बड़ा बयान सामने आया है जिलंस्की बोले रूस में हमले की इजाज़त मिले फ्रांस की राश्च्चुपती ने जिलंस्की का समर्थन किया है मैको का है रूसी घ्री जारूंफ पर हमले ज़रूरी है यते हैं। जते हैं यते पिते हैं।ॉ सव्सिते हैं। वो लिए लो लेओने लिए और अवो लिए जाजें रुए श्कर चाछ रूज्ट की अबाँ माता है जिसे लगता है लुगता है कि बहुत जल्ड फ्रांस ने जलंस्की की रूस में घुसकर हमली की बात कर समर्थन किया जलंस्की ने इसके लिए खास प्लान भी तायार किया हुआ है यूक्रेन में रूसी सीमा के पास नैटो ने अपनी सेना तैनाद की हुई है जिससे विद्वन्स का खत्रा हर पल मंड़ा रहा है अमेरिका ने हाला की अभी इसको हरी जंडी नहीं दी है लेकिन लाल जंडी दिखाने का भी कोई संकेत नहीं दिया है यानि अभी पत्ते नहीं खोल रहा है तो उधार यूक्रेन के दूसरे सबसे बड़े शहर खारकीव पर रूस बारूदी बच्छार कर रहा है ऐसे में रूस को रोखना बेहत एहम हो गया है और वहीं रूस में घुसकर हमले करने के पक्ष में कई और नाटो देश भी है फ्रांस लात्विया घुसकर हमले के समर्थन में है चेक गणवराज एस्टोनिया ने दिलैंड भी साथ आ गया है तो आपरेशन इंसाइड रूस को किन नेटो देशों का साथ है ये भी आप जान लीजे खुद नेटो प्रमुक जेंस टॉल्टन बग ने कहा युक्रेन को हमले से नारो के लाथविया की राश्पती एडगर्स रिंके विक्स ने कहा कि पाबंदी का कोई कारण नहीं चेक गणवराज्य के पी-एम पेट्रु फियाला ने कहा है कि कीव को हमले की इजासत मिले इस्टोनिया के रक्षामंत्री हनो पेवकूर बोले कि हत्यार देने वाले देश इस बारे में सोचे चिंतन करें इसके साथ ही नीदरलेंड की रक्षामंत्री काजिसा और लाइंग्रेन ने कहा कि रूस के भीतर घुसकर हमला करने या फिर नहीं इस पर बात आखर क्यों नहीं हो रिसी रेक्षन हो हला कि रूस में घुसकर हमले के खिलाफ बेलजियम और इटली है तो वहीं अमेरिका और आस्ट्रेलिया ने फैसला यूकरेन पर छोड़ा है तो देखिए अब जो है वो रणनीती इस तरीके की बन रही है कि नाटो के कई देश समर्थन में हैं कि रूस पर हमला कर दिया जाए जादा जानकारी के साथ हमारे से योगी सुमित चौधरी हमारे साथ जोड़ रहे हैं बिल्कल हलाकि नाटो देश लगातार ये बात तो ज़रूर कहरें एंडिविजिल चेगर बात करें फ्रांस की तो फ्रांस लगातार ये कहरा है कि ना सरफ रूस के अंदर हमला करने की बात कहरे हैं युक्रीन वारा बलकि उनके हातियारों की सप्ट्वाई जो नाटो देशें की तरफ से हुरी है जो अमारीका की तरफ से हुरी है उनका इसतमाल युक्रीन कर सके रूज के अंदर अटाक करने के लेकिन एक नाटो बिसकोई नाटो देश कोई भी ऐसा बयान नहीं दे रहा है जिसमें कहे रहे हैं कि ना सिर्फ उनके उनके जो सिपाहीं हैं जो उनके सेने वो और वो इसलिए भी कि रूसी साफ कर चुका है कि अगर ऐसा हुआ तो फिर निशिन तोर पर रूस सीधे तोर पर अटाक करेगा नैटो के देशों में तो यानि की डारेक्ली बिल्कुल डारेक्ली जो सोल्जर्स हैं वो रूस के खलाफ इल्वार इन्वाल्व ना हो लेकिन योक्रेइन को इसका पूरा समर्थन दिया जाए सपोर्ट किया जाए रूस पर अटाक के लिए बहुत बहुत शुक्री आपका इस बीच वाल्दमिर जलंसके और बेल्जियम में बड़ी डील हुई है योक्रेइन को एक बिलियन डॉलर की सैने साहता दी गई है योक्रेइन को 30 F-16 लड़ाव को फिमान देगा बेल्जियम जलंसकी के बेल्जियम दौरे में दोनों देशों की ये डील पक्की हुई है और वही रूस के भीतर हमले की चर्चा के बीच योक्रेइन का विद्वन सक अटैप योक्रेइन ने हमले में रूसी टैंक को नश्ट कर दिया है आमर्ड परसनल कैरियर इंफेंट्री गी तबाह योक्रेइन की 47 मैकनाइज ब्रिगेड का हमला और अब बात आपके बच्चों की सुरक्षा की हम करेंगे हाइदराबाद से खबरे जहां बच्चा तसकर गिरो का भंड़ा फोड़ हुआ है 11 आरोपी गिरफतार हुए है 13 बच्चों को बचाय गया है हाइदराबाद की राचकुंडा पुलिस ने गैंक से दस्यों को पकड़ा है चाइल्ड वेलफेर कमिशन को सौपे गया है सभी बच्चे अंतराश्ट्री बच्चों को बेचने का एक जो रैकेट है उसको राचकुंडा पुलिस में बस्ट किया है इसमें कुछ लोग ग्यार करूनी तरीके से बच्चों को दिल्ली और पुने से लेकर अलग लग जगात बेच रहे थे कहीं पर 50 जार से लेकर एक लाख में बच्चों को दिया जा रहा था जिन पेरेंट्स जो पेरेंट्स बच्चों को अपने पास नहीं रखना चाहरे उन से लेकर एंड कपल्स जो प्रेक्योर कर रहे हैं वो लोग चार से पांच लाख इन बच्चों को लेने के लिए दे रहे थे करी 12 लाग बच्चों की तस्कारी की मामले आते हैं युनिसेफ की मताबिक बच्चा तस्कारों के सबसे पसंदीदा देश भारत बन गया यहां से बच्चा चोरी होते हैं दोसरे देश होney नोकर बनाने के लिए होते हैं यूनिसेफ के मताबिक बच्छा तस्कारी में सबसे ज़्यादा प्रभाविक जो राज्य है वह पश्र बंगाल बिहार उत्रप्रदेश और महराश्रा और चुलिए आपको दो तस्फिरे दिखाते हैं इसमें एक तरफ वो माता-पिता है जो अपने बिछड़ इसने कारवाई नहीं की क्योंकि इन सभी का बैग्राउंड क्लियर है और इनकी मनशा किसी अपराद को अंजान देने की नहीं थी बस माता-पिता बनने की इनकी मनशा थी चाहते थे माता-पिता बनना की टीव-9 अपील करता है कि आप अपने बच्छों का खास ख्याल रख ही कहा है इनको ले जाए जाता थे क्या पता चल पाया है करने कीコब भी कि पॉली सिर्त बतारी है लगादार पॉली सबड़िय में बैचने की बातारी है और लगादारified तो बातार पॉली से चाहपे-मारी कारी इक लोग जो बचों करे गया तो हमक की वेल्हा थे मोएगा एक बदेभाए लेरत को जिन बच्चों को च॔री क्या मावाब भी कल पोलिस ने के सामने धरना करने लगे हैं हमारी क्या कलती थी हम लोग बच्चों को बाधापता खरीदा था देखें उनका प्यार जो था वो खुल कर सामने रहा था मगर पोलिस उन मावाब को भी समझा रही है जो लोग ठीक है पोलिस को बहुत बड़ी आप अनिवार्य कर दी गई है स्कूले सिक्षा अनिवार्य करने वाला पहला राज्य गुजरात के सिक्षा मंत्री ने दिये जानकारी मदर्सों में पढ़ रहे साथ हजार चात्रों के सर्वे हो रहे हैं सूरत के मदर्से में आठ सो चात्र स्कूल नहीं जाते हैं सर्वे य फिक्स संख्या नहीं हो सकती शायद, वो लोग सिर्फ मदरिसा में ही स्टडी कर रहे और जो मूल शिक्षा प्राप्त होनी चाहिए, यह शिक्षा प्राप्त नहीं की है, बचे का केरियर बनाने की है, तो यह मजब के साथ नहीं है, लेकिन कोई प्रियास करेगा, तो यह हम च लाने वाले नहीं हैं, और चलिए अब आपको बताते हैं कि गुजरास सरकार का यह पूरा फैसला क्या है, बिग वॉल का सीदे रूख करते हो और जो फैसला लिया गया, दरसल इस फैसले मदर्सों के हालाद, शिक्षा इंतजाम का सर्वे किया गया है, सर्वे के बाद फैस पढ़ने वालों के लिए स्कूली सिक्षा आनिवारिय कर ती गई है, इसके लावा इस स्कूली सिक्षा निवारिय करने वाला देश का पहला राज्जबना है गुजरात, जहां पर इसको अनिवारिय किया गया है, राश्ट्रिए अबाल अध्गास संड्रक्ष्ण आयोग बकायत इस फैसली की तारिख भी की है और आगे जानकारी ये भी कहती है कि गुजरात में मदर्सों पर ये जो फैसला लिया गया है वो सिर्फ इसलिए कि मदर्सों में पढ़ने वाले जो बच्चे हैं उनको स्कूली सिक्षा भी दी जा सके और चलिए बात करते हैं गर्मी के प्रवकोप से आपको बचाने के एजन्डी के दिल्ली में गर्मी ने तोड़ा है सौस साल का रिकॉड दिल्ली में कल तापनान 49.9 डिगरी सेल्सियस रिकॉड किया गया देश में 17 इस्थानों पर पारा 48 डिगरी को क्रॉस कर गया राजस्थान के चुरू हर्याणा के सिर्सा में 50 डिगरी पार 2 से 3 दिनों में अभी राहत की कोई उम्मीद नहीं है और अब जानिए कि देश में कहा कहा गर्मी केर बरपारी है दिल्ली, राजस्थान, हर्याणा, गुजरात, उत्तर प्रदेश, महराश्ट और पंजाब इस वक्ट जुलस रहे हैं सूरज यहाँ पर आगूगल रहा है एहम जानकारी यह है कि उत्तर और मद भारत में भीश्वन गर्मी से हाहाकार मचा है देश में 17 जगों पर 14-48 डिगरी को क्रॉस कर गया राजस्थान में लो से चार लोगों की मौत हो गई वही चुरू सिर्सा में तापमान 50 डिगरी पार पहुँच गया है दिली में आज भी गर्मी का रेड अलर्ट जारी किया गया है कुछ दिन में दिली में चटपुट बारिश हो सकती है तो देखिए हीट वेब को लेकरके अलर्ट जारी किया गया है और कई जगों पर स्कूल भी बंद किये गये हैं जहां पर अभी समर विकेशन नहीं हुए थे गर्मी पर CSE के रिपोर्ट में एक चोकाने वाले दावे भी किये गये हैं उसके बारे में भी आपको जानकारी दे दे रात में महानगरों का तापमान बढ़ रहा है कॉंक्रिट और डामर के प्रिभाव से जादा तापमान तेजी से बढ़ते शेरी करण से गर्मी और जादा बढ़ रही है तो देखे रात में महानगरों का तापमान बढ़ रहा है सिर्फ दिन महीने बल्कि रात में भी जो हवा चलती है वो बिल्कुल गर्म हवा चलती है और गर्मी निस्सों सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है दिल्ली में कल 49 डिगरी टेंपरेचर था गर्मी पर CAC की चौकाने वाली रिपोर्ट है कि रात में महानगरों का तापमान लगातार बढ़ रहा है तो आप देखे रात के वक्त भी कोई आराम नहीं मिल पा रहा है कोई रहात नहीं है CAC की रिपोर्ट में क्या कुछ खुला से हुए आपको बताते हैं पिछले दो दशक बेहत गर्म रहे और तापमान लगातार बढ़ रहा है महानगर जैसे दिल्ली मुंबाई चिन्नाई में उमस बीते दशक में 5-10 फीसद बढ़ गई है हैदरबाद में 10 फीसद तो मुंबाई में 8 फीसद कॉलकाता में 7 फीसद तो वहीं चिन्नाई में 5 फीसद तक उमस बढ़ गई है और इसकी वज़ा है बढ़ता शहरी करण क्योंकि बिल्ट अप एरिया लगातार बढ़ा है 2003 में 31.3 फीसद बिल्ट अप एरिया बढ़ कर 2022 में 32.2 फीसद पर पहुच गया है और शहरी करण का गर्मी कनेक्शन क्या है अब ये भी आपको बताते हैं खुद परियावरन विशिशक गे सुगीत ग्रोवर बता रहे हैं क्या है कारण हमारे जो green areas है और blue areas है मतलब जो water bodies है और जो plantations है forest areas है वो सारे कम होते जा रहे हैं हमने urbanization की वज़े से बढ़ा दिया लांग तो इस वज़े से heat जो absorb हो जाती थी वो कम हो गई है दूसी चीज यह है कि हम लोग heat produce भी जादा कर रहे हैं अब आपकी गाड़ी है या air conditioner है यह heat produce भी जादा कर रहे हैं और अगर वो heat produce होगी और हम लोग सही तरीके से शहर डिजाइन नहीं करेंगे तो वो heat trap होती जाएगी और वहीं दुनिया को चिंता में डालने वाली प्राकृति घटना आपको बताएं अंटार्टिका से तूट कर अलग हुआ बड़ा आइजबर्ग हेमखंड A83 दिल्ली के आकार से चार गुना बड़ा है कौपर निकस सेंटिनल एक सेटलाइट से मिली तस्वीर के जरिये अजबाद का खुलासा हुआ देखें कैसे अलग हुआ है आइजबर्ग और सबसे बड़ी चुनता की बात यह है कि लगातार जैसे ग्लोबल वार्मिंग का प्रको बड़ रहा है इसके बाद यह घटना हु अलग हुआ है दिल्ली से चौर गुना बड़ा है 150 मीटर इसकी मोटाई है तो यह आइसबर्ग कैसे तूटा इसकी क्या माइने है यह हम आपको बताते देखें A83 आइसबर्ग कैसे तूटा मेरे पीछे आप देखेंगे कि तस्वीरे भी सामने आ रही है देखें ग्राफिक के प्रिभाव की वज़े से यह तूटा है बिल्कुल जलवाईू परिवरतन से बर्फ कमजोर हो रही है है हैलोवीन क्रैक बढ़ रहा है बर्फ लगाता तूट रही है बर्ती ग्लोबल वार्मिंग जलवाईू परिवरतन इसके कारक हैं और इसके साथ ही कॉपर निका चिंता में डालने वाली तस्वीरें सामने आई हैं आगे बढ़ते हैं अंटांटिका का लगातार पिघलना दुनिया के लिए चिंता का विशय है क्यूंकि इससे विनाश का खत्रा लगातार बढ़ रहा है पिछले चार साल में तीन बार ऐसे बड़े आइस बग तूटकर अलग हुए हैं 20 माई 2024 को A83 अलग हुआ है जैनवरी 2023 में A81 आइसबग तूटा 2021 में A74 हिमखन तूटकर के अलग हुआ ये सभी बड़े आखार के थे अगर ऐसे ही ये हिमखन तूटते रहे बर्फ पिगलती रही तो समंदर का जलस तर बढ़ जाएगा और कई देश डूब भी खत्म हो जाएगा